Hi guys, welcome back to my channel. तो गाइस आज मैं लेके आई हूँ माता रानी को चढ़ाए जाने वाले नारियल की खीर की रेसिपी। हम सभी जानते हैं गाइस कि माता रानी को नारियल कितना प्रिय है। तो गाइस ये खीर इतना यमी tasty है कि आप इसे अगर एक बार बनाकर खाएँगे तो बार बार बनाकर खाएँगे। वो गाइस इस खीर को आप माता रानी को भोग लगाने के लिए व्रत में या आपका जब भी मन करे आप खा सकते हैं। तो गाइस टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे बस यही कहना चाहती हूँ, अगर आप सब मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कर दे, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से मिल जाए। तो गाइस तो चलिए इंग्रेडिएंट आप देख सकते हैं। ऑफकोर्स नारियल की खीर है तो नारियल तो मस्ट है, नारियल तो उसमें रहेगा ही। तो गाइस आप देख सकते हैं कि मैंने नारियल को ये छोटे छोटे टुकड़ों में, ये पानी वाले जो माता रानी को नारियल हम चढ़ाते हैं पानी वाले, वो नारियल है। तो गाइस इन्हें छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके कुछ लिया है, कुछ मैंने कद्दूकस करके लिया है, थोड़े बादाम को ऐसी रफली चॉप करके लिया है। तो गाइस फिर चलिए इंग्रेडिएंट आपने देख लिया। तो गाइस रेसिपी स्टार्ट करने से पहले ये रेसिपी बहुत झटपट टेन मिनट रेसिपी है, झटपट बनेगी। इस तरह मखाने को भी छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके लेना है गाइस। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैंने फ्राई पैन गैस पे चढ़ा दिया है और उसमें ये कद्दूकस किए हुए नारियल को मैंने डाल दिया है। और गाइस कभी भी जितना भी क्वांटिटी आप बना रहे हो, मैं बार बार कहती हूँ कोई भी चीज़ एक साथ नहीं डालते हैं। थोड़ा सा इनको डालने के बाद उसमें, उसके बाद और भी जो भी है बाकी का मैं डाल दूंगी। तो गाइस आप देख सकते हैं ये जो स्पून मैंने दिखाया इससे भरकर ये थ्री स्पून है और ये मैं आधा लीटर मिल्क में बना रही हूँ। और गाइस इसी अकॉर्डिंग आप जितना भी मिल्क आपको बनाना है उसी अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। थ्री स्पून भर के मैंने ये कद्दूकस किया हुआ नारियल लिया है। अब इनको मैं अच्छी तरह से इसमें भूनूंगी थोड़ा। इनको भूनते रहना है गाइस, छोड़ना नहीं है थोड़ा, और ज़्यादा लाल नहीं करना है गाइस, बस थोड़ा सा इन जो देसी घी पहले हमने डाला इसको थोड़ा सा आधा चम्मच उनको उसमें देसी घी का जो टेस्ट है वो इतना यमी tasty लगता है गाइस, यकीन मानो, और इसको हेल्दी भी बनाता है। इस वजह से इसको थोड़ा सा, और जो ये टुकड़ों में कटे हुए नारियल है, इनको भी हमें थोड़े से भूनने हैं। और भूनने से यकीन मानिए गाइस, ये नारियल इतना और इसकी जो खुशबू है, अब मैं आपको यहाँ से खुशबू तो दिखा नहीं सकती, बस मैं बहुत ही यमी tasty और बहुत ही ज़्यादा अच्छी खुशबू है इसकी, इस देसी घी की वजह से और भी ज़्यादा निखर के आई। नारियल की तो अलग ही अपना टेस्ट और खुशबू होता है। तो गाइस ये थोड़े से, बहुत ज़्यादा नहीं हमें इसमें सौते करने हैं, थोड़े से बस इन्हें। और उसके बाद हमें गाइस आप देख सकते हैं मैंने दूसरी तरफ पहले से ही आधा लीटर मिल्क को उबलने के लिए चढ़ा दिया था कि जिससे हमें टाइम, जैसे मैंने आपसे बोला ये टेन मिनट रेसिपी है, तो आप एक तरफ नारियल को हल्का सा सौते करें, दूसरी तरफ मिल्क को चढ़ा दें कि जिससे वो अच्छे से उनमें उबाल आए। तो गाइस आप देख सकते हैं मेरे मिल्क में अच्छे से उबाल आ रहा है। जब अच्छे से उबाल आ जाएगा गाइस, ये देख लीजिए, जब इस तरह जब उबाल अच्छी तरह से आ जाए, हमें कच्चे मिल्क में कुछ भी नहीं ऐड करना है। जब अच्छे से थोड़े दूध दो तीन मिनट उबल जाए अच्छी तरह से, क्योंकि ये झटपट रेसिपी है, आप देख सकते हैं ये कद्दूकस के हुए नारियल हैं, तो इन्हें पहले थोड़ा डालना है, फिर उसके बाद थोड़े थोड़े करके जितने भी मेरे कद्दूकस किए हुए नारियल थे सबको डाल देने हैं। और ये जो छोटे टुकड़ों में इन्हें भी डाल देना है। और गाइस ये नारियल की खीर है, कद्दूकस करके इसलिए लिया कि इसकी वजह से ये झटपट गाढ़ी हो जाएगी, उसके लिए हमें कोई किसी भी इंग्रेडिएंट की और दूसरे की इंग्रेडिएंट की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसी कद्दूकस के और बड़े टुकड़ों में, ऑफकोर्स नारियल की खीर है तो नारियल तो टुकड़ों में रहेगा, तो गाइस इसीलिए मैंने इसको टुकड़ों में कट करके लिया है। इन सभी को डाल के अच्छी तरह से इन्हें उबलने देना है और इन्हें आपस में मिक्स करना है गाइस। जब ये आपस में मिक्स हो जाए, हमें इन्हें एकदम स्लो ही फ्लेम पे करना है। ये रेसिपी स्लो फ्लेम पे ही बनेगी गाइस, हाई नहीं करनी है कभी भी। पूरी रेसिपी बनाने में इस बात का विशेष ध्यान रखें। मैंने जैसे आपको कहा था एक बार में कोई भी चीज़ नहीं डालनी है, थोड़ी थोड़ी करके ही डालनी है। तो गाइस अब आप देख सकते हैं करते करते ये तो जो मैंने मखाने रखे थे कट करके वो भी मैं डाल दूंगी। उनसे इसका मखाने डालने से इसका टेस्ट और भी निखर कर आएगा। और मखाने पहले नहीं डालने हैं, जब 50% ये हमारा बन जाता है गाइस, क्योंकि मखाने बिल्कुल नर्म होते हैं, वो उसमें एकदम अच्छी तरह से गल जाएंगे। हमको बिल्कुल इनको गलाना नहीं है थोड़ा सा, तो इसीलिए जब 50% हमारा मिल्क सूख जाए तब हमें मखाने इसमें ऐड करने हैं। और गाइस ये बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनता है, लेकिन आप यकीन मानिए एक बार अगर बना के खा लिए तो बार बार आप इसे बनाकर कच्चा नारियल खाना भूल जाएंगे, इसे इसे ही बनाकर बार बार खाएंगे। तो गाइस इसे अच्छी तरह से फिर मिलाते रहना है हमें, चल अच्छी तरह से मिक्स करते रहना है, जिससे सारे इंग्रेडिएंट आपस में मिक्स। आप देख सकते हैं कि ये लगभग हो चुका है।
क्योंकि गाइस ये रखने पे और सूखेगा, इस वजह से बहुत ज़्यादा इसमें इसको नहीं सूखने देना है, क्योंकि जहाँ हम इसको ढककर रखेंगे गाइस ये अपने आप एकदम सूख जाएगा। तो इसलिए थोड़ा सा लिक्विड जब रहता है गाइस तो आप देख सकते हैं थोड़ा लिक्विड है। अब अगर आपने मेरी पहले की रेसिपी देखी होगी तो अब अब मैं इसमें शुगर ऐड करूँगी। और शुगर जब ये एकदम हमको जब इसको निकालना हो, उतारते समय ही शुगर आप देख सकते हैं कि मैं शुगर इसमें ऐड कर रही हूँ गाइस। और ये भर के चम्मच मैंने जैसे बताया आधा लीटर मिल्क था, तो ये बड़े चम्मच से मैं दो बड़े चम्मच शुगर लूँगी। आप अपने अकॉर्डिंग जितना भी शुगर आपको कम ज़्यादा खाते हैं उसी अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं गाइस। देखिए, और आपने देखा होगा तो मैं कभी भी शुगर को एक साथ नहीं मिक्स करती हूँ, उनको बारी बारी ही डाल के मिक्स करती हूँ गाइस। तो इस तरह मिक्स करते रहना है इनको अच्छी तरह से। और आप देख सकते हैं इस अब जो हमने बादाम के टुकड़े काटे थे उनको अब इसमें ऐड करके गाइस ये देखिए एकदम धीमे धीमे अब उन बादाम को टुकड़ों को इसमें ऐड करके गाइस हमें और थोड़ा सा इसको मिक्स करना है। हमने जितनी भी चीज़ें ली हुई थी गाइस सबको, और ये अब देख सकते हैं इतनी गाढ़ी अपने आप हो चुकी है और बहुत ही इजी रेसिपी है गाइस। और आपने देखा ये झटपट बन जाती है। देखिए दूध गाढ़ा करने के लिए हमें कुछ ही दूसरे इंग्रेडिएंट की आवश्यकता ही नहीं पड़ी। तो गाइस अब देख सकते हैं ये मेरी रेसिपी बनकर रेडी हो चुकी है और मैंने इसे चीनी मिट्टी के बर्तन में सर्व किया है। आप चाहें तो जिसमें भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन और यही गाइस कहना चाहती हूँ कि अगर रेसिपी ये पसंद आई हो तो इसे लाइक और मेरे चैनल को subscribe करें। और भी वीडियो के मैंने लिंक दिया है, आप उन्हें भी देखें, वो भी पसंद आते हैं तो उन्हें भी like comment करें। तो गाइस ऐसे ही मेरे चैनल पे बने रहिए, मेरी रेसिपी या मेरे जो भी वीडियो है आप देखते रहिए। आपको।